नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का सॉल्यूशन Abhishek यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हाल ही में जो है कई महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई हैं, तो इस वीडियो में सभी नियुक्तियों को फुल्ली डिटेल से कवर करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको जरूर दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिनों में मिल जाएगा, तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण UIDAI के नए सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं अमित अग्रवाल जी। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, इसको इंग्लिश में कहते हैं unique identification authority of India, short form है इसका UIDAI। इसकी जो स्थापना हुई है 28 जनवरी 2009 को इसकी स्थापना हुई। इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो जीएसआई के नए महानिदेशक बने हैं जनार्दन प्रसाद। तो जीएसआई के बारे में जान लेते हैं। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण, geological survey of India, GSI को इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं। इसकी जो स्थापना है 4 मार्च अठारह सौ इक्यावन में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है कोलकाता पश्चिम बंगाल में है, आप सभी लोग याद रखिए। अगले जो question, question number third, the Hindu group publishing private limited की नई अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है निर्मला लक्ष्मण, आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। The Hindu group publishing private limited, इसकी जो स्थापना है अठारह सौ अठहत्तर को हुई थी। इसके जो संस्थापक हैं सुब्रमण्यम अय्यर और इसका जो हेडक्वार्टर है चेन्नई तमिलनाडु में इसका हेडक्वार्टर है। The Hindu group publishing private limited का जो हेडक्वार्टर है चेन्नई तमिलनाडु में है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष बने हैं अब्दुल्ला मंडोज, आप सभी लोग याद रखिएगा। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के बारे में जान लेते हैं। द वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म जो है डब्ल्यू एम ओ, आप सभी लोग याद रखिएगा। The world meteorological organisation, इसकी जो स्थापना हुई है 23 मार्च 1950 को इसकी स्थापना हुई। इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड में और अब्दुल्ला मंडोज जो हैं इसके नए अध्यक्ष बन गए हैं, आप सभी लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष कौन बने हैं? तो चौदहवें अध्यक्ष बने हैं वर्ल्ड बैंक के अजय बंगा जी। तो अजय बंगा जी जो हैं भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं, आप सभी लोग याद रखिएगा। अब जान लेते हैं विश्व बैंक के बारे में, वर्ल्ड बैंक के बारे में। स्थापना जो है जुलाई 1944 को हुई थी। मुख्यालय जो है वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है, आप सभी लोग याद रखिएगा।
अगला जो question question number six, Wrangler brand की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? तो रेंगलर ब्रांड की नई ब्रांड एम्बेसडर बनी है स्मृति मंधाना। ये जो है क्रिकेटर हैं, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगर बात की जाए स्मृति मंधाना की, तो यहाँ पे जो भी ये लिखा है इसको आप लोग हटा दीजिए। तो यहाँ पे स्मृति मंधाना जो है ये क्रिकेटर हैं, आप सभी लोग यहाँ पे याद रखिएगा। ये जो लाइन है आप लोग काट दीजिए, ये टाइपिंग में मिस्टेक है। रेंगलर ब्रांड के बारे में जान लेते हैं। रेंगलर ब्रांड जो है जीन्स और अन्य कपड़ा की वस्तुएं बनाती है। रेंगलर ब्रांड के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना 1904 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है संयुक्त राज्य अमेरिका में। आप सभी लोग याद रखिएगा, थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, इस लाइन को आप लोग हटा दीजिए, ये थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है, आप सभी लोग इसको थोड़ा सा मैनेज कर लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं प्रवीण सूद। और केंद्रीय जांच ब्यूरो के बारे में जान लेते हैं सीबीआई के बारे में। Central bureau of investigation CBI, इसकी जो स्थापना है एक अप्रैल उन्नीस को इसकी स्थापना हुई। इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? तो भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। अगर बात की जाए केंद्रीय सतर्कता आयोग के बारे में, तो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 11 फरवरी 1964 को। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो हैं भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं, आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। अगला जो question, question number nine, Mumbai high court के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो मुंबई हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं न्यायमूर्ति रमेश दी धनुका। आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। मुंबई हाई कोर्ट के बारे में जान लेते हैं तो मुंबई हाई कोर्ट के दायरे में जो है भारत का दो राज्य आते हैं, महाराष्ट्र और गोवा। महाराष्ट्र और गोवा मुंबई हाई कोर्ट के कार्यक्षेत्र हैं। इसकी जो स्थापना हुई थी मुंबई हाई कोर्ट की, ये 14 अगस्त अठारह को हुई थी और कहाँ स्थित है? तो मुंबई महाराष्ट्र में ये स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, तुर्की देश के एक बार फिर से जो है राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो रेचेप तैयब एर्दोगान जो हैं, ये जो है ग्यारहवीं बार राष्ट्रपति बने हैं तुर्की के, आप सभी लोग याद रखिएगा। तुर्की देश का नया नाम जो है तुर्की है, आप सभी को मैं बता चुका हूं बदले गए नामों को वीडियो में आप सभी को मैं बता चुका हूं, जिसमें मैंने बदले गए नामों से रिलेटेड मैंने जो है 125 प्लस क्वेश्चन कवर किए थे। तो उस वीडियो मैंने आपको बताया था कि तुर्की देश का नया नाम क्या बना है, तो ये बना है तुर्की। इसकी राजधानी है अंकारा। तुर्किश लीरा जो है इसकी मुद्रा है। और ग्यारहवीं बार जो राष्ट्रपति का चुनाव जीते हैं रिचेप तैयब एर्दोगान, आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत के नए केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव कौन बने हैं? तो भारत के नए केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव बने हैं सुधांशु पंत, आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। सुधांशु पंत जो हैं राजस्थान कैडर के उन्नीस बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस अधिकारी हैं। इससे पहले ये बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय के सचिव थे। भारत के स्वास्थ्य मंत्री जो हैं मनसुख मांडविया हैं। आप सभी लोग याद रखिएगा। सुधांशु पंत जो हैं भारत के नए केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? तो आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं स्वामीनाथन जानकी रमन। आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। स्वामीनाथन जानकी रमन ने जो है महेश कुमार जैन का स्थान लिया है। भारतीय रिजर्व बैंक के बारे में जान लेते हैं। Reserve bank of India RBI इसका शॉर्ट फॉर्म है। इसकी जो स्थापना है 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई आरबीआई की। आप सभी लोग याद रखिएगा। गवर्नर जो हैं वर्तमान में शक्तिकांत दास हैं। मुख्यालय जो है मुंबई महाराष्ट्र में है आरबीआई का। आप सभी लोग याद रखिएगा। डिप्टी गवर्नर जो बन गए हैं नए स्वामीनाथन जानकी रमन, आप सभी लोग इनको याद रखिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, वोडाफोन समूह के नए सीईओ कौन बने हैं? तो मार्गरेटा डेला वेले जो हैं ये वोडाफोन समूह के नए सीईओ बन गए हैं। मार्गरेटा डेला वेला ने जो है निक रीड का स्थान लिया है। वोडाफोन समूह एक ब्रिटिश बहुराष्ट्रीय दूरसंचार कंपनी है। इसकी जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर लंदन यूनाइटेड किंगडम में है। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, एयर इंडिया के मुख्य तकनीकी अधिकारी कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये किए गए हैं शिशिरा कांता दास। आप सभी लोग याद रखिएगा। एयरलाइन की स्थापना जे आर डी टाटा द्वारा 1932 में टाटा एयरलाइंस के रूप में की गई थी। एयर इंडिया के बारे में बात की जाए 15 अक्टूबर 1932 को इसकी स्थापना हुई थी। किस नाम से हुई थी? तो टाटा एयरलाइंस के नाम से इसकी स्थापना की गई थी 15 अक्टूबर 1932 को। इसका हेडक्वार्टर जो है ये नई दिल्ली में है एयर इंडिया का। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो question, question number 15, Kerala high court के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो केरल हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं S V Bhatti. S V Bhatti जो है केरल हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। केरल हाई कोर्ट के अधिकार क्षेत्र भारत का एक राज्य केरल और एक केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप आता है। आप सभी लोग याद रखिएगा। केरल हाई कोर्ट की स्थापना जो है 1 नवंबर 1956 को हुई थी और कहाँ स्थित है? तो कोच्चि केरल में केरल हाई कोर्ट स्थित है। एस वी भट्टी जो है केरल हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अगला question, question number 16, Calcutta high court के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो कलकत्ता हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश बने हैं टी एस शिवगनानम। शिवगनानम जो हैं ये बने हैं कलकत्ता हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश। कलकत्ता हाई कोर्ट के अधिकार क्षेत्र जो है भारत का एक राज्य पश्चिम बंगाल और एक केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार द्वीप समूह आता है। कलकत्ता हाई कोर्ट की स्थापना जो है 1 जुलाई अठारह को हुई थी। और कलकत्ता हाईकोर्ट कहाँ स्थित है? तो कोलकाता में स्थित है, जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है। आप सभी लोग ये क्वेश्चंस को याद रखिएगा। जितने भी मैं एक्स्ट्रा फैक्ट बताता हूँ, एक्स्ट्रा फैक्ट को आप लोग जो है एकदम ध्यान से लिख लीजिए या फिर इनको आप लोग याद करते जाइए। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, कोल इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो कोल इंडिया के नए चेयरमैन बने हैं पीएम प्रसाद। पीएम प्रसाद जो हैं कोल इंडिया के नए चेयरमैन बने हैं। Coal India limited CIL, Coal India limited इसका इंग्लिश में बोलते हैं। इसकी जो स्थापना है नवंबर 1975 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। आप सभी लोग याद रखिए। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई चेयरपर्सन कौन बनी है? तो भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई चेयरपर्सन बनी है रवनीत कौर। आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, इसको इंग्लिश में कहते हैं कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। इसकी जो स्थापना है 14 अक्टूबर 2003 को हुई है। इसका जो हेडक्वार्टर है भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग का, ये है नई दिल्ली में। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो यूपीएससी के नए अध्यक्ष बने हैं मनोज सोनी। और यूपीएससी के बारे में जान लेते हैं। संघ लोक सेवा आयोग UPSC, Union Public Service Commission इसको इंग्लिश में बोलते हैं। 1 अक्टूबर 1926 को इसकी स्थापना हुई। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। आप सभी लोग याद रखिए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के जो अध्यक्ष बने हैं ए के जैन बने हैं। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड जो है भारत में एक वैधानिक निकाय जिसका गठन भारत की संसद के अधिनियम अर्थात पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड अधिनियम 2006 के तहत की गई थी। तो आप लोग सभी लोग इतने एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं प्रमोद भसीन। आप सभी लोग इनको याद रखिएगा। भारतीय डेटा सुरक्षा परिषद, इसको इंग्लिश में कहते हैं data security council of India DSCI। इसकी गठन जो हुआ था अगस्त 2008 को इसका गठन हुआ। नोएडा यूपी में जो है इसका मुख्यालय है, उत्तर प्रदेश नोएडा में। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, भारतीय तैराकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो भारतीय तैराकी महासंघ के अध्यक्ष बने हैं आर एन जयप्रकाश जो है एस एफ आई के नए अध्यक्ष बने हैं। तो भारतीय तैराकी महासंघ, the swimming federation of India S F I इसको शॉर्ट फॉर्म होता है। 1948 को ये स्थापित हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है अहमदाबाद गुजरात में इसका हेडक्वार्टर है।
अगला question question number 23, basketball federation of India BFI के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं डॉक्टर के गोविंदराज। आप सभी लोग इनको याद रखिए। बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसको यही इंग्लिश में कहते हैं। 1950 में ये स्थापित किया गया था। नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। आप सभी लोग याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ के महानिदेशक कौन बने हैं? दोबारा से जो महानिदेशक बन गए हैं एफएओ के, ये बन गए हैं क्यू डोंगयू। आप सभी लोग याद रखिएगा। संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन food and agriculture organisation FAO, इसको इंग्लिश में बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में एफएओ बोलते हैं, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। आप सभी लोग याद रखिएगा। शॉर्ट फॉर्म में जो है एफएओ बोलते हैं, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसकी जो स्थापना है 16 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई। इसका जो हेडक्वार्टर है रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है। आप सभी लोग याद रखिएगा। Thank you friends, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोग किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं आप लोग कमेंट कीजिएगा। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।